Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपना खुद का ebook क्रिएट करेंगे और कैसे उसको सेल करके आप पैसे कमाएंगे। दोस्तों अगर आपको याद हो तो कुछ दिनों पहले मैंने इंटरव्यू किया था कुछ Instagram Page एडमिन्स का, तो उनमें ज़्यादातर जो इंस्टाग्रामर्स हैं कैसे पैसा कमाते हैं ebook सेल करके, जो अपना फेस भी नहीं दिखाते हैं और ebook सेल करके पैसा कमाते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो समकित जैन है स्किल्स मेंटर के फाउंडर, आप देख सकते हैं इनके पेज पर दो लाख छियालीस हज़ार फॉलोअर्स हैं और ये ebook सेल करते हैं। इसके अलावा प्रमोशन करके भी पैसे कमाते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, यहाँ क्लिक करके आप हमारी ebook खरीदे। इसका प्रमोशन कैसे करते हैं, इस तरह का कंटेंट पोस्ट करते हैं जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा लाइक्स आते हैं, सात हज़ार आठ हज़ार। तो इनमें से कुछ लोग जाके इनका बायो चेक करते हैं और उस कोर्स को भी परचेस करते हैं अगर वो इंटरेस्टेड होते हैं। कभी-कभी ये क्या करते हैं कि जिस तरह का कोर्स होता है उससे रिलेटेड पोस्ट बना देते हैं और नीचे लिख देते हैं कि इस, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल से जानकारी के लिए आप हमारे बायो में जाके चेक कर सकते हैं। अभी जैसे आप देखोगे यहाँ पे लिखा हुआ है Instagram Se Paise कमाने के लिए ए स्किल्स चाहिए, इन्होंने एक पोस्ट बना दिया है। नीचे लिखा हुआ है हमारी प्रोफाइल की बायो की लिंक से ebook पढ़कर Instagram Se Paise कमाना सीखे। सात हज़ार लोगों ने लाइक किया, उसमें से अगर सात सौ लोगों ने भी क्लिक किया होगा और सत्तर लोगों ने भी खरीदा होगा तो सत्तर गुणे सौ कर लो, सात हज़ार रुपये का ऐसे ही एक पोस्ट से उनको इनकम हो गई। आप देखोगे यहाँ पर है earn money online ebook in Hindi करके इनका एक बुक है, ऑनलाइन मेक मनी करके इन्होंने एक ebook बनाया है और यहाँ पर इसका अमाउंट है हंड्रेड रुपीज़। तो जो कस्टमर यहाँ पे पे करके इस ebook को डाउनलोड कर सकता है और उसको पढ़ सकता है। तो क्या आप चाहते हैं कि आप भी कुछ इस तरह का ebook बनाएं और उसको प्रमोट करके पैसे कमाएं? मैं वो भी तरीका बताऊंगा कि कैसे आप प्रमोट करेंगे, प्लस ये जो पेमेंट पेज आपको दिख रहा है ये कैसे आप बनाएंगे, ebook कैसे बनाएंगे वो भी बताऊंगा, ये पेमेंट पेज कैसे बनाएंगे ये भी मैं बताऊंगा। तो वीडियो पर बने रहिए और इस वीडियो में बहुत मेहनत लगी है तो इस वीडियो के लिए लाइक हो जाना चाहिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए। ऐसे ही मैं आपको एक और पेज दिखाना चाहूंगा, बिजनेस माइंड हिंदी करके है। यहाँ पर भी हिंदी में काफ़ी अच्छा अच्छा पोस्ट बनाकर ये डालते हैं। इनके कुछ पाँच लाख फॉलोअर्स हैं। अब आप देखोगे इनका भी वैसे ही कुछ मोनेटाइजेशन का मेथड है। इस पर क्लिक करते ही आप देखोगे यहाँ पर काफ़ी सारे लिंक्स ओपन हो जाते हैं, angel broking free demat account. आप देखोगे share market Hindi e book course, इसकी देखते हैं क्या प्राइस कितनी है। इसको सेल कर रहे हैं टू फोर्टी नाइन में। Online business idea e book इसको सेल कर रहे हैं नाइन्टी नाइन में। ऑफलाइन बिजनेस आइडियाज हिंदी इसको सेल कर रहे हैं वन नाइन्टी नाइन में। तो ये सारे के सारे ईबुक्स हैं, कैसे सेल कर रहे हैं, ebook बनाया कैसे होगा वो भी हम बात करेंगे, आप कैसे बेचोगे उसके बारे में भी हम इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो पर पूरा बने रहना। आप आधी अधूरी वीडियो देख के बोलते हो यार कुछ हो ही नहीं रहा है, तो आधी अधूरी नॉलेज बहुत डेंजरस होता है, ठीक है। आप पूरा नॉलेज लो, करो या ना करो वो बात की बात है, बट पूरा नॉलेज लो, या तो अभी वीडियो को आप छोड़ के जा सकते हो। ebook कैसे क्रिएट करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो हमें टॉपिक डिसाइड करना है कि किस टॉपिक पर हम ebook बनाएंगे। जैसे मान लो मेरी एक्सपर्टीज है ब्लॉगिंग में, यूट्यूब में, तो मैं तो इनके ऊपर मैं लिख सकता हूँ, या फिर ऑनलाइन पैसे कमाने के मुझे काफ़ी सारे तरीके बताए तो इसके ऊपर मैं ebook बना सकता हूँ। आप कैसे बनाओगे, आप किस टॉपिक पर बनाओगे, तो आपको चार चीज़ें मैं बताता हूँ। सबसे पहला है नॉलेज, दूसरा है एक्सपर्टीज, तीसरा है पैशन, किस फील्ड में आपका पैशन ज़्यादा है तो उसको आप सीख सकते हो ईजिली। और प्रॉब्लम्स देखो, क्या क्या प्रॉब्लम्स है और उसके सॉल्यूशंस आप फाइंड करो, खुद खुद एक्सपीरियंस करो और फिर उसको ebook के फॉर्म में बना के आप ebook लिख सकते हो। अगर आइडियाज़ की बात करें तो ज़्यादातर आइडियाज़ ऐसे चल सकते हैं, हाउ टू, जैसे यहाँ पे how to make money online के ऊपर इन्होंने लिखा था, how to earn from Instagram, क्योंकि ये Instagram Page है तो ये कैसे अर्न करते हैं उसके बारे में भी बता दिया। मतलब जिस चीज़ से इनकम कर रहे हैं उसी चीज़ को शेयर कर रहे हैं, तो एक उनकी एक्सपर्टीज हो गई, इन्होंने कैसे ग्रो किया होगा Instagram Page को उसके बारे में अगर बताया होगा इन्होंने, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे ही हम बात कर सकते हैं कि आप किसी भी फील्ड में, लाइक वो ऑफलाइन कोई फील्ड हो सकता है कि आप उस फील्ड में मास्टर हो, फोटो, फोटोग्राफी की बात कर लेते हैं, आपको फोटोग्राफी काफ़ी अच्छी आती है तो आप उसके ऊपर एक ebook बना सकते हो तीस चालीस पेज का, पचास पेज का, या फिर जितने में भी वो कोर्स आ जाए, वो पूरा फुल वो डिटेल आ जाए। ये भी हो सकता है कि YouTube channel कैसे खोलना है उसका आप ebook क्रिएट कर सकते हो। तो इस तरीके से काफ़ी सारे आइडियाज़ है। जब आप इन चारों चीज़ों पे नॉलेज, एक्सपर्टीज़, पैशन और अप प्रॉब्लम्स के अराउंड जब आप देखोगे तो आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे कि आपको किस टॉपिक पे ebook लिखना है। चलो टॉपिक तो हमें क्लियर हो गया, अब हमें ebook कैसे लिखना है। गूगल डॉक्स पे आप जाओगे, आप पहले आउटलाइन बनाओगे, ठीक है, जो भी आपका वो है। जैसे मान लो कि हम एक टॉपिक चुन लेते हैं फोटोग्राफी से रिलेटेड कि यार डीएसएलआर से फ़ोटो कैसे क्लिक करें, अगर कोई बंदा नया नया डीएसएलआर खरीदता है तो उसके लिए आप हिंदी में, इंग्लिश में, किसी भी लैंग्वेज में आप अगर ebook बनाना चाहते हो, ठीक है, तो कैसे बनाओगे। तो आप गूगल डॉक्स पे जाओ, वहां पर पहले पॉइंटर्स आप लिख लो, how to click photos with DSLR. यहाँ पे पॉइंटर्स लिख लो कि क्या क्या इसमें कवर करोगे। रिसर्च करने के बाद वेल रिसर्च करके आप पहले पॉइंटर्स लिखो, फिर उसके बारे में डिटेल से आप लिखोगे तो आपके पास एक मोटा मोटा एक पूरा टेक्स्ट के फॉर्म में चीजें हो जाएंगी। हो सकता है कहीं कहीं के कहीं कहीं पे पिक्चर्स का भी इस्तेमाल हो, तो पिक्चर्स भी आपको वहां पे डालने पड़ेंगे। तो एक रॉ फॉर्मेट में, एक डॉक्स के फॉर्मेट में आप पूरा का पूरा ebook तैयार कर लोगे। पिछले साल मैंने बनाया था कि how to start blogging, तो यहाँ पर आप देखोगे हिंदी में ही मैंने बनाया था, पूरा का पूरा ये ebook है। I think ये ट्वेंटी नाइन पेज का है, पूरा स्टार्ट से लेके एंड तक था, और ये फ्री में मैंने बनाया था, मैंने कोई पैसा नहीं रखा था इसका। क्या इसमें आप देख सकते हो काफ़ी इमेजेस वगैरह हैं। तो इतना बढ़िया फॉर्मेट नहीं है ये ebook का। ebook थोड़ा सा जितना अट्रैक्टिव बनाओगे, ऑडियंस को पढ़ने में जितनी आसानी होगी उतना ही बढ़िया होगा। जब आपका ऐसे बन जाएगा गूगल डॉक्स में, जैसे गूगल डॉक्स में जब आपका ऐसा बन जाएगा, फिर आना है किसी भी ग्राफिक्स रिलेटेड सॉफ्टवेयर पे, जैसे कैनवा पे मैं जाता हूँ, आप कैनवा पे जाओ, कैनवा पे फ्री में आपको ebook के फॉर्मेट मिल जाएंगे। यहाँ पे आप खाली सर्च करो ebook. कैनवा ग्राफिक के लिए काफ़ी सही टूल है और फ्री वाला ही मैं इस्तेमाल करता हूँ, मैं प्रो वर्जन मैंने लिया नहीं हुआ है। तो आप इसमें से कोई भी एक जो फ्री वाला है आप उसको उठा सकते हो, जो आपको थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे। आप यहाँ से देख सकते हो इसको उठा सकते हो। यहाँ पर अपने ebook का टाइटल दे सकते हो, जैसे कि मैंने बनाने की कोशिश करी है, यहाँ पर आप देख सकते हो Satish K videos present free blogging A to Z Hindi में। और यहाँ पर आप थोड़े से इमेजेस वगैरह लगा सकते हो और यहाँ पर आपको सारे एलिमेंट्स वगैरह मिल जाएंगे जो भी आप चाहोगे, डॉलर का सिंबल, हर एक चीज़ आपको मिल जाएगा। कैनवा को अगर आप एक्सप्लोर करोगे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। इवन हिंदी में टाइप करने के लिए आप गूगल इनपुट टूल का इस्तेमाल कर सकते हैं, एक्सटेंशन है, आप उसको क्रोम में लगा सकते हैं और उसके बाद जो भी आप टाइप इंग्लिश में करेंगे ऑटोमेटिक हिंदी में टाइपिंग होती जाएगी। तो अब मैंने क्या किया है, यहाँ से मैंने एक पहला पेज बना लिया। आपको भी क्या करना है, ebook का बढ़िया सा कवर बना लेना है। तो ये ebook का कवर हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट जो आता है हमारा कि शुरुआत हम कैसे करेंगे कि एक इंडेक्स बनाएंगे कि इस इस कोर्स में या फिर इस ebook में क्या-क्या होने वाला है। तो वो ebook बनाने के लिए आप यहाँ पर जैसे मान लीजिए मैंने लिखा है ब्लॉगिंग, ब्लॉग कैसे शुरू करें और पैसे कैसे कमाएं। तो इस ebook में आप जानेंगे कि ब्लॉग टॉपिक कैसे चुनें, डोमेन कैसे खरीदें, होस्टिंग कैसे खरीदें, ब्लॉग सेटअप कैसे करें, मोनेटाइज कैसे करें और भी सभी जानकारियां जो आपको एक अच्छा ब्लॉगर बनने में मदद करेगी। तो ये शुरुआत में लिख दिया ताकि एक जो भी ebook पढ़ रहा है उसको एक आइडिया हो जाए कि वो क्या सीखने वाला है, उसके काम की चीज़ है भी या नहीं। फिर वहां से हम शुरुआत करेंगे। एंड जो हमारा यहाँ पर आप देख सकते हो जो ब्लॉगिंग का कोर्स था, अब अब क्या करना है, आपको एक कॉपी करना है, मेरा नहीं अपना लिखा हुआ, ठीक है, इसको कॉपी करना है और वैसे ही यहाँ पर ऐड पेजेस करके यहाँ पर फिर पेस्ट कर देना है। आप जितने भी पेजेस होंगे आप ऐड करते जाएंगे बढ़िया से, और जहाँ जहाँ पे इमेजेस होंगे इमेजेस भी आप ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर देखोगे अपलोड करने का ऑप्शन है और यहाँ से ही आप इमेजेस ऐड कर सकते हो। जैसे मान लो मेरे को कोई इमेज ऐड करना है, इसी को ऐड करना है, तो मैंने यहाँ पे इमेज ऐड कर दिया। इसके अलावा गाइस आप जो भी ebook क्रिएट कर रहे हो, अगर कोई अफिलिएट प्रोडक्ट है, अफिलिएट लिंक अगर आप लगा सकते हो तो ये भी आपके लिए फ़ायदा हो जाएगा कि कोई बंदा जो ebook पढ़ रहा है, जब वो ebook पढ़ेगा तो वहाँ से अफिलिएट लिंक पे भी क्लिक करेगा और आपको जब सेल होगा तो आपको वहाँ से भी पैसे मिलेंगे। तो ये फ़ायदा हो जाता है। प्लस इमेजेस वगैरह लगाने से क्या होता है कि ऑडियंस को अच्छे से समझ में आती है। ebook क्रिएट करना आपको थोड़ा सा टाइम ले सकता है, बट एक बार अगर आपने बना लिया, आप काफ़ी लाइक टाइम तक पैसे बनाते रहोगे और पैसिव इनकम बनाते रहोगे। और एक तरीका अगर आपको पता चल गया, जितने भी आपको स्किल्स आते हैं, बहुत सारे लोग फ्रीलांसिंग कर रहे होंगे, तो जो भी आप काम करते हो ग्राफिक डिजाइनिंग का, उसके ऊपर आप ebook क्रिएट कर सकते हो, एडिटिंग करते हो उसके ऊपर आप ebook क्रिएट कर सकते हो। तो काफ़ी कंटेंट काफ़ी है जिसको आप ebook का मतलब हो गया कि एक पर्टिकुलर कोई चीज़, how to ultimate guide, उसको एक ebook के फॉर्म में लेके आप लोगों के सामने परोस रहे हो, एक ही जगह पे सारा मटेरियल, एक कोर्स का एक छोटा सा फॉर्म समझ सकते हैं, उस तरीके से ebook को हम बना सकते हैं। जैसे आप देखोगे Instagram Pages वाले ऐसे ही अर्न कर रहे हैं, और आप सोचोगे कि इस समय ebook कौन खरीदता है, तो मैंने देखा था जो समकी जी हैं उनसे मैंने स्टैट्स निकलवाए थे, काफ़ी ज़्यादा उन्होंने बुक्स वगैरह सेल करी हैं। तो मेरे को भी काफ़ी अच्छा लगा कि यार ये ऑप्शन हो सकता है, लोग भी, लोगों को भी इसके बारे में बताना चाहिए। तो जब ये क्रिएट हो जाएगा ना, अब आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड किस फॉर्मेट में करना है, पीडीएफ में करना है। ऑल पेजेस सेलेक्ट हो, अभी जैसे पांच पेजेस का हुआ है तो डाउनलोड कर लेंगे। अब ये हमारा ebook रेडी हो गया। अभी तो ये मैंने आपको दिखाने के लिए छोटा सा बना दिया, बट आपको पूरा क्रिएट करके फिर ऐसे डाउनलोड कर लेना है। ये हमारा ebook रेडी हो गया।
इसको हम ओपन करते हैं। आप देखो कितना बढ़िया ebook लग रहा है, जो बंदा पढ़ेगा उसको भी अच्छा लगेगा। और ये फ़ोन में काफ़ी अच्छा रहेगा, अभी ज़्यादातर लोग फ़ोन यूज़ करते हैं तो फ़ोन में काफ़ी अच्छे से ओपन हो गए, इसीलिए मैंने ऐसा साइज़ लिया जो फ़ोन में हो। तो इस तरीके से वो बंदा पढ़ लेगा। सेल कैसे करेंगे? सेल करने के लिए हमें जैसे अभी यहाँ पे मैंने दिखाया कि जो स्किल्स मेंटर वाले बंदे ने Razorpay का इस्तेमाल किया है और Razorpay पे अपना ये, ये इमेज वगैरह लगा के एक बढ़िया सा पेज क्रिएट किया है जो काफ़ी क्लीन सा दिख रहा है। इवन यहाँ पर इन्होंने काफ़ी कुछ लिखा हुआ है, प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन वगैरह। तो इसके लिए आप अब हमको चलना है Razorpay पर। तो अब इसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा Razorpay का, आप वहां पर जाके सीधा आप Razorpay जब आप ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा स्क्रीन ओपन हो जाएगा। आपके पास पहले से अकाउंट तो होगा नहीं, साइन अप करते हैं, सीधा साइन अप करेंगे अपने ईमेल के साथ में, बहुत ही ईजी है। जैसे मान लो मैं यहाँ पर इसके साथ मैं करता हूँ, मैं अपने ईमेल आईडी के साथ गूगल के साथ भी साइन अप कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको पासवर्ड एंटर कर देना है और एक कैप्चा कोड को, कैप्चा है या फिर इसको क्या बोलते हैं, हाँ कैप्चा ही बोलते हैं, वेरीफाई करना होता है यहाँ पे मोटरसाइकिल, और नेक्स्ट कर देते हैं। अब ये साइन अप हो गया। अब हमको अपने ईमेल में जाना पड़ेगा और वहाँ से वेरीफाई करना पड़ेगा। तो यहीं पर हमें पूछ रहा है कि आपका जो बिजनेस है अनरजिस्टर्ड है। अनरजिस्टर्ड का मतलब कि आप एक इंडिविजुअल हो, तो मैं अनरजिस्टर्ड पे कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर आपका पूरा नाम लिख देना है, सतीश कुशवाहा, और नीचे अपना कॉन्टैक्ट नंबर लिख देना है, ठीक है। यहाँ पर get account updates on WhatsApp, तो ये भी कर सकते हैं ताकि आपको व्हाट्सएप पे भी नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो भी सेल्स वगैरह होंगी आपके इस Razorpay पर। इसके बाद आपको वेरिफिकेशन कोड गया होगा, तो आपको जाना है अपने ईमेल में, ईमेल को ओपन करना है, अपने जीमेल को ओपन करना है, इनबॉक्स को, और वहाँ पर वेरिफिकेशन कोड होगा जो आपको डालना होगा। देखिए यहाँ पर ओटीपी आया है, तो ओटीपी को कॉपी करना है, वहाँ पर ले जाके आपको पेस्ट करना है, ठीक है। अब उसके बाद आपके सामने एक डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा और यहाँ पर लिखा होगा एक्टिवेट your account. तो अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए आपको यहाँ पर जो भी चीज़ें आपने जो भरी थी, बिजनेस not registered, तो वैसे तो मेरा तो रजिस्टर्ड है, बट बहुत सारे लोग इंडिविजुअल होंगे जिनका रजिस्टर्ड नहीं होगा, तो वो नॉन रजिस्टर्ड पे कर सकते हैं। बिजनेस कैटेगरी क्या डालेंगे, जैसे यहाँ पर हम क्या डाल सकते हैं, ई कॉमर्स डाल देते हैं क्योंकि हम कुछ सेल करने वाले हैं। सबसे ऊपर ई कॉमर्स दिख रहा है। फिर उसके बाद इसमें ई कॉमर्स में सब कैटेगरी क्या होगी, तो आप यहाँ पे क्या सेल करोगे, तो बुक्स एंड पब्लिकेशंस, बुक्स पे डाल दूँ क्या, बुक्स पे डाल देते हैं, ठीक है। बिजनेस डिस्क्रिप्शन क्या होगा, अपने बिजनेस के बारे में बता सकते हैं कि क्या होगा, तो कंटेंट प्रोडक्शन वगैरह आप यहाँ पे डाल सकते हो, जो भी अपने बिजनेस के बारे में जो भी है आपके बारे में डाल दो। दो सौ कैरेक्टर्स बोल रहा है। Content production about how to make money online, okay. So ऐसे मैंने कॉपी पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे average order value, any payment received by my business would be usually lie. तो अगर आप यहाँ पे बता सकते हो कि कितने से कितने रेंज का होगा, ऐसे ही कोई रैंडमली डाल देते दस से बीस हज़ार, पाँच से दस हज़ार रुपये पकड़ के चलते हैं। How do wish to accept payments, तो without website on my website. अगर आपके पास website नहीं है तो विदाउट website पे क्लिक कर सकते हैं, ऑन my website पे अपने website का वो डाल सकते हैं।
तो जैसे मान लो मैं अपना website डाल देता हूँ, आपके पास website नहीं है तो विदाउट website पे, चलो विदाउट website पे ही कर देते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको पैन नंबर एंटर करना है। I hope कि आपके पास पैन कार्ड होगा। पैन कार्ड पर जो नाम लिखा होगा आपको यहाँ पर एंटर करना है। बिलिंग लेबल में आप अपने कंपनी का नाम लिख सकते हैं, इस अपना एड्रेस डालेंगे और पिन कोड डालेंगे और इसको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। फिर उसके बाद आएगा बैंक अकाउंट। फिर बैंक अकाउंट में आपको अब जिस भी नाम का बैंक अकाउंट होगा वो एंटर करना है, आईएफएससी कोड डालना है, अकाउंट नंबर और फिर से अकाउंट नंबर डालना है, ताकि जो भी पैसे, जो भी ट्रांजेक्शन होंगे तो इसमें आने के बाद आपके बैंक अकाउंट में तभी ट्रांसफ़र होंगे, ठीक है। उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको आधार नंबर डाल रहे हैं और फिर ओटीपी आएगा, उसको ओटीपी डाल के फिर यहाँ पर सबमिट कर देना। इस तरीके से आपका केवाईसी हो जाएगा। इतना करने के बाद आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। चलिए अब बात करते हैं कि आगे क्या करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हो Payment Pages का ऑप्शन है, Payment Pages पे क्लिक करना है, यहाँ पर नेक्स्ट करिए। जिस तरीके का स्किल्स मेंटर ने बनाया था वैसे ही हम बना रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो नो कोडिंग रिक्वायर्ड, कोई कोडिंग की जरूरत नहीं है। कस्टम ब्रांडेड पेज, अपने ब्रांड मतलब अपने हिसाब से आप कस्टम डिजाइन कर सकते हो। ऐसा लगेगा कि आप, आप अपने हिसाब से कलर वगैरह लगा सकते हो, पेमेंट बटन लगा सकते हो अपने हिसाब का। चलिए अब यहाँ पर क्रिएट Payment Pages पे क्लिक करते हैं। अब आप देखो क्रिएट your own events और इवेंट्स एंड टिकट, अगर इवेंट्स एंड टिकट्स वाले पेजेस बनाने हैं तो कर सकते हो। एक्सेप्टिंग डोनेशंस, डोनेशन अगर जैसे होता है ना बहुत सारे जगह पे आप देखते हो कि यहाँ पर आप डोनेट करो। अभी जैसे कोविड का चल रहा था तो लोग बोले थे डोनेट करो, तो एक पेज बन जाएगा, वहाँ पे डोनेट नाउ का बटन होगा, उस पर लोग क्लिक करके डोनेट कर सकते हैं। प्रोडक्ट सेल, प्रोडक्ट कोई सेल करना है, फी कलेक्शन, बहुत सारे लोग फी कलेक्ट करते हैं तो उस तरीके का आप बना सकते हो। बाकी अगर प्रोडक्ट सेल का हम देखते हैं, इसको इस टेम्पलेट को यूज़ करते हैं क्योंकि हमें प्रोडक्ट सेल करना है, तो आप यहाँ पर अपना लोगो लगा सकते हैं। इंटर पेज टाइटल, ठीक है, ब्लॉगिंग ebook, ठीक है, मैंने ऐसा लगा दिया। अब देखो यहाँ पर दिखा रहा है प्रोडक्ट इमेज, तो यहाँ पर प्रोडक्ट इमेज के लिए एक बार हमको वहाँ से कैनवा से मैं खाली इस कवर को डाउनलोड कर लेता हूँ ताकि मैं वहाँ पर अपलोड कर दूँगा पेमेंट पेज पर। और यहाँ पर आप देखेंगे प्रोडक्ट इमेज में हम उसका कवर ऊपर लगा देते हैं, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे लग गया। आप प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में आप लिख दोगे कि जो भी इस बुक में रहेगा, जैसे मान लो अगर आपको हिंदी में लिखना है यहाँ पे तो इनकॉग्निटो मोड मैंने ओपन किया हुआ है, तो आप लिख दोगे कि इन दिस, जो भी आपकी ebook में रहेगा, जिस भी बारे में आपका ebook रहेगा उसके बारे में आप डिस्क्रिप्शन देगा। I am sharing how to start blogging in Hindi. कितने दिन में शिप हो जाएगा, मतलब कितने दिन में डिलीवर हो जाएगा अगर ये फिजिकल प्रोडक्ट है। वैसे फिजिकल प्रोडक्ट तो नहीं है, बट आप लिख दो इंस्टेंटली, ठीक है, तुरंत चला जाएगा। यहाँ पे भी लिख दो इंस्टेंट, ठीक है। तो ये आपने प्रोडक्ट डिटेल दे दिया। फिर यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस के लिए अपना ईमेल दे दिया। तो जैसे मान लो मैं यहाँ पे दे देता हूँ Satish K videos. फिर यहाँ पर फ़ोन नंबर अगर आप यहाँ पे फ़ोन नंबर अगर आप यहाँ पे शो करना चाहते हो, देना चाहते हो तो आप दे सकते हो। Add social media share icon, तो यहाँ पर अगर सोशल मीडिया पर शेयर करने के लिए आप इसको लगा सकते हो। एंड फिर टर्म्स एंड कंडीशंस आप दे सकते हो, जैसे मान लो कि रिफ़ंड पॉलिसी क्या है, रिफ़ंड है कि नहीं, रिफ़ंड पॉलिसी, या फिर रिफ़ंड विद ओनली, रिफ़ंड के लिए आप बोल सकते हो कि थर्टी डेज अलाउड है, रिफ़ंड विद इन थर्टी डेज, एक वीक लिख दो। जो भी चीज़ें आपको यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन में लिखनी है आप लिख सकते हो, जो भी आप दिखाना चाहते हो, ठीक है। तो ये हो गया आपके प्रोडक्ट के बारे में डिटेल। अब यहाँ पर प्राइस फील्ड, प्राइस क्या चाहते हो, फिक्स अमाउंट रखना चाहते हो, फिर कस्टमर को बोलते हो कि आप अपने हिसाब से जो पे करना है पे कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर फिक्स अमाउंट आप डाल सकते हो, जैसे मान लो मैं डाल देता हूँ वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, ठीक है, वन नाइन्टी नाइन रुपीज़, ओके। अब यहाँ पर इनपुट में क्या लेना चाहते हो, कस्टमर का ईमेल लेना चाहते हो, फ़ोन लेना चाहते हो, इसके अलावा आप और क्या इनपुट में लेना चाहते हो। तो इनपुट में आप यहाँ पर ईमेल तो हो गया, नंबर हो गया, सिंगल लाइन टेस्ट मतलब नेम वगैरह भी लेना है तो ले सकते हो, पैन नंबर लेना है तो पिन कोड लेना है तो कई बार क्या होता है कि डिलीवर करने वाला होता है तो पिन कोड वगैरह ले सकते हैं। तो लिंक यूआरएल अगर लेना हो तो कुछ भी, मतलब जो रिक्वायरमेंट के हिसाब से। फिलहाल मुझे लगता है बस अमाउंट, ईमेल और फ़ोन की रिक्वायरमेंट है। पे लिखा हुआ है तो सही है, कोई दिक्कत नहीं है, पे यहाँ पर करने के लिए कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो I think सब कुछ सही है। बस यहाँ पर यहाँ पर लोगो नहीं हमने लगाया तो लोगो भी वहाँ पर अंदर जाके अपलोड करना पड़ेगा, मुझे स्क्वायर फॉर्म में बनाना पड़ेगा, इसीलिए मैंने बोला कि चलो नहीं दिखाते हैं, आप अपना स्क्वायर फॉर्म में बना लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए पेमेंट रिसिप्ट्स, पेमेंट रिसिप्ट्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे यहाँ पर ऑप्शन है सेंड ऑटोमेटेड रिसिप्ट्स, मतलब जैसे ही बंदा पेमेंट करेगा जो भी खरीदने आ रहा है उसको ऑटोमेटेड रिसिप्ट्स जनरेट हो जाएंगी। अगर आप मैनुअल बनाना चाहते हो तो यहाँ पर मैनुअल देख सकते हो, जो सैंपल रिसिप्ट है कुछ इस तरीके से, जैसे ही कोई पेमेंट करेगा तो कुछ इस तरीके का रिसिप्ट जाएगा। तो अगर आप मैनुअल कुछ अपना डिज़ाइन करना चाहते हो तो वो भी बना सकते हो। तो show an input field on receipt, तो अगर आप ईमेल शो करना चाहते हो, ईमेल और ये सब बाय डिफ़ॉल्ट है। जो ऑटोमेटेड रिसिप्ट होगा वो तुरंत चला जाएगा पेमेंट के बाद, और जो मैनुअल होगा वहाँ पर custom reference ID can be added for each receipt, मतलब एक रेफरेंस आईडी हम बाद में भी ऐड कर सकते हैं। तो मैं तो बोलूँगा ऑटोमेटेड पे रखो, इतना मगजमारी क्यों पालने का। शो एटी जी डिटेल्स, अगर लाइक कुछ टैक्स वगैरह वाला I think eighty जी है तो इस पर अगर क्लिक करेंगे तो वो भी दिखेगा। हाँ, अगर कुछ डोनेशन वगैरह है तो एटी जी वाला जो होता है ना, एक टैक्स वाला जो टैक्स माफ़ हो जाता है, तो वो यहाँ पर दिखा सकते हैं कि ये अगर डोनेशन वाला कुछ बन रहा है तो ये अपने काम का नहीं है। जो लोग उस तरह का बनाना चाहते हैं उनके लिए काम आ सकता है, जो डोनेशन वाला पेज बनाना चाहते हैं उनके लिए।
तो सेंड ऑटोमेटेड रिसिप्ट, तो ये सेव कर देते हैं अपन, ठीक है। पेज सेटिंग पे देखते हैं, पेज सेटिंग आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। इसकी कोई एक्सपायरी डेट अगर आप सेट करना चाहते हो कितने दिन तक ये ऑफर चलेगा तो उतने दिन का बस आप सेट कर सकते हो। एक्शन आफ्टर सक्सेसफुल पेमेंट, आप कोई कस्टम मैसेज शो करना चाहते हो यहाँ पर आप लिख सकते हो thank you. और फिर यहाँ पर रीडायरेक्ट टू your website, तो जो हमने क्रिएट किया था वहाँ पर ebook, अब क्या करना है उसको हमें गूगल ड्राइव पर अपलोड करना है। गूगल ड्राइव पर अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर क्या करना है, शेयर के ऑप्शन पे जाना है और यहाँ पर एनी वन करके कॉपी कर देना है, ठीक है। इस लिंक को कॉपी कर लीजिए और फिर आ जाइए पेमेंट पेज पे, और यहाँ पर जैसे ही बंदा पेमेंट करेगा उसको रिडायरेक्ट करना है इस पेज पर जो ड्राइव पे, गूगल ड्राइव पे, ठीक है। फिर हमें सेव एंड पब्लिश पेज पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका एक you payment page का यूआरएल क्रिएट हो जाता है, उसको आपको कॉपी कर लेना है, ठीक है। इस लिंक को ही प्रमोट करना है, जो भी जिसको भी सेल करना है उसको आप ये जैसे ही भेजोगे तो जैसे ही क्लिक करेगा वो बंदा उसके सामने ये ओपन होके आ जाएगा। जिस तरीके का स्किल्स मेंटर का था वैसे ही ये आ गया है। और यहाँ पर मैंने डिटेल्स वगैरह कम लिखे हैं, बट आप डिटेल्स वगैरह ज़्यादा लिख दोगे। अब बंदे के पास ये चला गया, वो बंदा अमाउंट उसको दिख रहा है, वो अपना नाम भरेगा फलाना जी मेल डॉट कॉम और नीचे ढिमकाना, और यहाँ पर पे पर क्लिक करेगा। जैसे पे पर क्लिक करेगा आगे आ जाएगा किससे पे करना है। देखो यहाँ पर Razorpay इसीलिए हमें यूज़ करना है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सारे पेमेंट ऑप्शन मिल जाते हैं और यहाँ पर जो पेमेंट सक्सेस रेट है काफ़ी हाई है, मतलब यहाँ पर बहुत कम ऐसे चांस होते हैं कि पेमेंट फेल हो जाएगा। इसलिए ज़रूरी है, देखो कस्टमर भी अगर पेमेंट कर रहा है फेल हो जाएगा, उसका एक्सपीरियंस ख़राब हो जाएगा, फिर वो दोबारा आएगा नहीं। तो कस्टमर का एक्सपीरियंस ज़रूरी है अच्छा हो ताकि वो पेमेंट इजीली कर पाए, और इजीली पेमेंट करने के लिए Razorpay काफ़ी सही है। इसके साथ साथ कस्टमर को लैंग्वेज सेलेक्ट करने का भी ऑप्शन मिल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इंग्लिश है, हिंदी है, मराठी है, गुजराती है, तो अलग-अलग लैंग्वेज में चाहे तो कस्टमर पेमेंट कर सकता है। इसके अलावा यहाँ पर देखो कार्ड का ऑप्शन मिलता है, यूपीआई का मिलता है, नेट बैंकिंग, वॉलेट, वॉलेट में भी बहुत सारे वॉलेट हैं, आप देख सकते हो MobiKwik, Freecharge, Airtel money, Jio money, काफ़ी सारे हैं। यूपीआई में आप सीधा यूपीआई एंटर करके अपने जा सकते हो, या फिर क्यूआर कोड शो करके उधर वो पेमेंट कर सकते हो आप, मतलब जो कस्टमर है वो पेमेंट कर सकता है। और ये टेस्ट मोड चल रहा था तो उधर मैंने जैसे कैंसिल किया वो पेमेंट यहाँ पर लेके बता दिया और उनके सामने ये ebook ओपन हो जाएगी। जैसे वो बंदा पेमेंट करेगा उसके सामने ebook ओपन हो जाएगी। तो इस तरीके का कुछ आपको पेमेंट पेज क्रिएट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास ब्लॉग है तो आप कैसे इसका एक और ऑप्शन कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं, I think ये काफ़ी आपको ईजी लगा होगा। तो अब आते हैं, जैसे मान लीजिए हम डैशबोर्ड पे चलते हैं वापस, जो हमारा डैशबोर्ड है यहाँ पर आप देखोगे पेमेंट पेज के नीचे दिया हुआ है पेमेंट बटन। पेमेंट बटन भी काफ़ी यूजफुल है। यहाँ पर काफ़ी सही, जैसे डोनेट नाउ का बटन बना सकते हो, पे का बटन बना सकते हो, बाय नाउ का बटन बना सकते हो। डायरेक्टली बंदा वहीं से आपकी वेबसाइट पर ही खरीद लेगा, वेबसाइट पर ही पेमेंट कर देगा, उसको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे यहाँ पर आप लिंक दे रहे हो तो खरीद रहा है। जैसे मान लो आ, मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ, इसमें भी कोई कोडिंग की ज़रूरत नहीं है, आपको गेट स्टार्टेड करना है, यहाँ पर क्रिएट पेमेंट बटन पर क्लिक करना है। अब जैसे देखो quick pay button, donate donations button, buy button, custom button. तो मैं बोलता हूँ कि यहाँ पर पे नाउ या फिर बाय नाउ का मैं यूज़ करता हूँ। यहाँ पर टाइटल आप इसका डाल देंगे ebook, जो भी आप टाइटल डालेंगे वो आपको ही दिखेगा, किसी और को नहीं दिखेगा। अब यहाँ पर थीम वगैरह आप अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे जो प्रीव्यू दिख रहा है आपको साइड में, तो लाइट करोगे तो ऐसा हो जाएगा, आउटलाइन करोगे ऐसा हो जाएगा, ब्रांड कलर अपने हिसाब से आप कर सकते हो। तो चलो हम यही रखते हैं, फिर नेक्स्ट करते हैं। ओके, एड अमाउंट फील्ड, कितना अमाउंट वो करना है, फिक्स अमाउंट करना है, कितना वैल्यू आपको यहाँ पर दे देना है 199, जितने का भी आप रखना चाहते हो प्राइस। और फिर यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। अब क्या-क्या कस्टमर से इनपुट लेना चाहते हो, वही ईमेल और फ़ोन नंबर, तो यहाँ पर फिर वापस नेक्स्ट कर देते हैं कस्टमर डिटेल लेने के बाद, एंड फिर रिव्यू कर लो। एंड फिर यहाँ पर क्रिएट बटन, जो बटन दिखेगा कुछ ऐसा दिखेगा। इस बटन को कहाँ यूज़ करना है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। जैसे वेबसाइट पे आप लगाना चाहते हो, अगर वर्डप्रेस पे आपकी वेबसाइट है तो इसको लगा सकते हो। यहाँ पर कॉपी करना है इस कोड को, लाइक अपने ब्लॉग पर जाना है। अब मैं अपने ब्लॉग पर जाता हूँ, सतीश कुशवाहा डॉट कॉम पे जाता हूँ और फिर मैं अपना डैशबोर्ड ओपन करता हूँ। आपको भी अपना लॉगिन कर लेना अगर आपका वर्डप्रेस पे ब्लॉग है तो। जिनके पास वेबसाइट्स है उनके लिए बता रहा हूँ। बहुत बढ़िया tutorial हो रहा है, I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। कुछ भी अगर आपको डाउट लगे तो आप नीचे कमेंट करके बिंदास पूछो, ठीक है। कोड को सीधा कॉपी करके जहाँ पे भी आप पेस्ट करेंगे अपने वेबसाइट पे, साइड बार में या फिर आर्टिकल के अंदर, तो वहाँ पर वो बटन क्रिएट हो जाएगा। अगर आप चाहते हो इंटीग्रेट करना अपने वेबसाइट पे, अपने वर्डप्रेस पे, तो यहाँ पर एक गाइड दिया हुआ है, इंटीग्रेशन गाइड, तो वहाँ पे वर्डप्रेस पे क्लिक करेंगे या फिर वहाँ पर Razorpay का आप प्लगइन इंस्टॉल करके आप भी कर सकते हो। तो यहाँ पर जैसे मान लीजिए मैं इसका कोड को कॉपी करता हूँ और फिर जाता हूँ अपने वर्डप्रेस वेबसाइट में, और यहाँ पर कोई एक आर्टिकल है जैसे best new business ideas in India, इसको मैं एडिट करता हूँ और उसमें कहीं भी बीच में जैसे मुझे जहाँ लगता है कि मैं डाल दूंगा कि buy my ebook how to start a blog, ठीक है। और यहाँ पर मैं प्लस पे जाऊँगा और यहाँ पर एच टी एम एल सर्च करूँगा, custom H T M L, and then मैं यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा जो कोड मैंने वहाँ पे कॉपी किया था। और प्रीव्यू पे जैसे क्लिक करूंगा आप देखोगे यहाँ पर पे नाउ का बटन आ गया और इसको हम अपडेट कर देंगे। अब यहाँ पर व्यू पोस्ट पे क्लिक करते हैं, देखते हैं वहाँ पर एम्बेड हुआ है कि नहीं। तो जैसे आप यहाँ पर आएंगे आप देखेंगे बाय my ebook, यहाँ पर how how to start a blog के नीचे यहाँ पर बटन आ गया सीधा। आप इसको जहाँ चाहेंगे वहाँ लगा सकते हैं, आप चाहें तो ऊपर लगा सकते हैं या फिर इस साइड बार में लगा सकते हैं।
जहाँ पर आप चाहते हैं, या फिर नीचे आप जैसे ही आर्टिकल ख़त्म हो रहा है, हर हर आर्टिकल के नीचे आप लगा सकते हैं। तो ऐसे जो ब्लॉगर लोग हैं ऐसे लगा के सेल कर सकते हैं, अपने website के थ्रू सेल कर सकते हैं जिनकी पोर्टफोलियो website है। यहाँ पर जैसे ही जो कस्टमर होगा क्लिक करेगा पे नाउ पर, उसके सामने उसी पर ही वो खुल के आ जाएगा और नेक्स्ट करेगा। यहाँ पर नंबर डालें, प्रोसीड टू पे करते हैं और यूपीआई से पे करते हैं। क्यूआर कोड मैं जनरेट कर रहा हूँ, फिर मैं अभी कैंसिल करूँगा। कैंसिल करूँगा तो पेमेंट डन बताएगा क्योंकि ये टेस्ट मोड चल रहा है। आप देखोगे पेमेंट सक्सेसफुल और ये रीडायरेक्ट होगी साइट। एक्चुअली हमने रीडायरेक्शन सेट नहीं किया है इस वाले में, बटन में, तो बटन वाले में भी हमें रीडायरेक्शन सेट करना पड़ेगा। यहाँ पर redirect URL and custom message पे यहाँ पे जाते हैं और रीडायरेक्ट यूआरएल ऐड करते हैं। मैं वो भूल गया था तो मैं आपको वापस बताता हूँ। जो हमने गूगल ड्राइव पे जो हमने अपलोड करी थी ebook को, हम आपको दिखाते हैं। वीडियो थोड़ी लंबी बन रही है, शेयर पे क्लिक करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर इसको चेंज कर देते हैं और फिर कॉपी करते हैं उस लिंक को और यहाँ पर रीडायरेक्ट यूआरएल हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। Show custom message if please email email us, ठीक है। अगर कोई बंदा इस रीडायरेक्ट यूआरएल को मिस कर देता है तो कैसे उसको मिलेगा, तो वो भी हम बता देते हैं, उसको हिंट दे देते हैं, ठीक है। अब ये बटन सेटिंग्स वो हो चुका है, ठीक है, डन हो चुका है। अब वापस हम जाते हैं जो हमारा आर्टिकल था जहाँ पर हमने अपडेट किया था, वापस देखते हैं। अब यहाँ पर पे नाउ पे हम वापस क्लिक करते हैं, सेम वही प्रोसेस करते हैं। ईमेल यहाँ पर डाल देते हैं कोई भी और नंबर कुछ भी यहाँ पर एंटर कर देते हैं और फिर हम इसको कैंसिल कर देते हैं। तो पेमेंट सक्सेसफुल है। अब इसके बाद रीडायरेक्शन होगा। ओके, रीडायरेक्शन हो रहा है, थोड़ा कस्टमर को वेट करना पड़ेगा ताकि ये हमें लेके जाए उस पेज पर, ठीक है। अब देखो उस पेज पर लेके आ गया, आप कस्टमर यहाँ से इस ebook को डाउनलोड कर लेगा। तो ये प्रोसेस है, इस तरीके से आप अपना ebook क्रिएट करके इसको सेल कर सकते हो। अब हम बात करते हैं कि कैसे प्रमोट करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हो कि कैसे वो लोग इंस्टाग्राम के थ्रू कैसे प्रमोट कर रहे हैं। इंस्टाग्राम पे पेज उन्होंने बनाया है। आप क्या कर सकते हो, उनको कांटेक्ट कर सकते हो और थर्टी परसेंट अफिलिएट कर सकते हो। जो भी सेल होगा आप उसका थर्टी परसेंट दोगे, उस बेस पे आप उनसे प्रमोट करवाओ, या फिर जो भी उनके चार्जेस होंगे आप बात कर सकते हो कितने वो लोग लेते हैं, तो वहाँ से सेल करवा सकते हो। आप अपना खुद के ब्लॉग पे इसको सेल कर सकते हो, सोशल मीडिया ग्रुप्स में आप सेल कर सकते हो, अपने सोशल मीडिया हैंडल पे आप इसको शेयर कर सकते हो। इसके अलावा अगर आपका YouTube channel है तो YouTube channel पे आप इसको सेल कर सकते हो। इसके अलावा अगर ये थोड़ा सा प्रॉफिटेबल है, लाइक पाँच सौ रुपये का है, हज़ार रुपये का है, पाँच या ebook ज़्यादा महंगा नहीं रखना चाहिए, मुझे लगता है कि सौ रुपये से लेके पाँच सौ रुपये तक का ही रखना चाहिए। आप इसको उसके थ्रू सेल कर सकते हो। इवन आप इसको आ, अपने इंस्टाग्राम के थ्रू, अगर आपका पर्सनल Instagram Page है जहाँ पर थोड़े बहुत फॉलोअर्स हैं उनके साथ आप शेयर कर सकते हो, ebook उनको सेल कर सकते हो। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, आप उनको सेल कर सकते हो। अगर आप चाहें इस ebook की जगह पे बहुत सारे लोग जो होंगे फिटनेस से रिलेटेड, अगर उनका कुछ आ, काम हो रहा होगा फिटनेस से रिलेटेड, तो डाइट प्लान वगैरह ऐसे बना सकते हैं और सेल कर सकते हैं। तो काफ़ी सही चीज़ें हैं, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो I hope कि आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए, और Razorpay का भी लिंक मैं नीचे डाल दूंगा, साथ ही साथ जो भी प्रोसेस है वो भी डिस्क्रिप्शन में थोड़ा बहुत लिख दूंगा ताकि आपको आइडिया लग जाए। एंड I believe कि यह एक आपके लिए नया तरीका भी हो सकता है, और अगर आप इसको अभी तक आपने ट्राई नहीं किया, ट्राई करो अगर आपको पहले से पता था, बट ये प्रोसेस हो सकता है आपको ना पता हो, बट इस प्रोसेस के लिए तो लाइक कर दीजिए। तो चलिए ठीक है, I hope कि आपको पूरा समझ में आ गया होगा। कोई भी दिक्कत होगा नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए आप जहां भी रहो मचाते रहो।